वेलपाइक दो आई है डिए गसे टे मिन चैनल तो आज हाव का क्लास है जो की हम पिछले गासस में को शीकाता कुछ बेसिक शेप्स को यूज़ करके डैसे को ड्रोग करेंगे उसको सिखाता तो आज हम तोड़ा सा फ्लावर को ड्रोग करेंगे की बेसिक शेप की मदद से हम फ्लावर केसे ड्रोग कर सकते हैं उसको हम आज की क्लास में सिखेंगे तो पहले हमें एक चोटा से सरकल को ड्रोग करेंगे तो यह हमारा चोटा सा सर्कल हो गया पहला एक रेफरेंस को ड्रॉक करेंगे उसके बाद हम इसको मेजर करेंगे तो आप इसे कर सकते मार्किंग और इधर से इसे मार्किंग और तो यह हुआ हमारा मार्किंग इधर स्केल का ज़रूरती नहीं है तो एक लाइन तो यह हुआ और जो इसका मिडल पार्ट रहता है उस सभी को मार्किंग और यह थोड़ा सा स्ट्रेट होना चाहिए कि कि मैं पहले रिफ्रेंस के लिए क्रॉस ड्रो किया था थोड़ा से स्ट्रेट रहना चाहिए इस तरह तो हम इधर मिडल पॉइंट को मार्क लिया चारो तरफ इसके बाद हम उसको जॉइन करेंगे इससे आप ड्रो करते ही जाए तो इधर एक हमारा फ्लवर बन चुका है इकुल पार्ट से इसके बाद जो इसके अंदर चोटे-चोटे से पल्स होता है उसको हम ड्रो करेंगे तो पे हुआ क्लवर तो हम लास्ट इपसोड पर लीफ को बतायता तो आप जैसे चाहिए उस तरह प्लीफ कर सकते हैं और इसका जो मैं आपको डेप्ट बनाया था पीछ वाली लीफ को एक पार्ट कि हम शेडिंग भी सिकता था पिसरे क्लैसस में लीफ का तो डार्क से लाइट तो इसका शेडिंग में बाद में बता दूंगा तो इसके बाद हम सांफ्लावर को ड्रो करेंगे कि पहले इस तरह एक सर्कुल को ड्रो करेंगे उस सर्कुल को तोड़ा सा डाक से फिल करेंगे हम स्क्रिबलिंग के मदद से तोड़ा सा शार पेज देंगे तो उसके बाद एक और सर्कल तोड़ी से बड़ा वाली सर्कल क्योंकि पेटल्स इसका बहर ना जाए सबी फ्लोवर्स एक ही साइस मेंजे तो आप देख सकते हो हम इदर एक सर्कुल को ड्रो करेंगे तो आप देख सकते हो तोड़ा सा इदर यह मूटी हो गया तो इस तरह नहीं होने के लिए हम एक सर्कुल को ड्रो करेंगे इदर उसके बाद आप जितने भी पेटल्स ड्रो करने चाहते हूं तो एक कि दो कि टीन चार में पहले लिया उसके बाद सभी मिडल पॉइंट को में मार्क करते जा रहो हूं तो एस अंपला रहे तो हम शार पेज दे देंगे इसको तो एह हो आमारा मिडल पॉइंट भी थोड़ा सा कर लेंगे तो एव हमरा संफ्लोवर तो आप डिरेक्टली करते हो तो एस या जाएगा तो एक बड़ा एक चोटा आजाएगा तो इसलिए इस तरह मत करनाया तो हम पहले एक रेफरेंस ले लिया अंदर एक और मिडल से और पूरा एक बड़ा सरक्र तो इस हम परफ्रेक्ट बना सकते कि इस से अधर गयाप कितना होना चाहिये और और रिवल मं कितना होना चाहिए और अचील हम इस रेखरेंस के मददसे हम बता सकते और इसके अलाबा बारेव में रह्त शाएगलबर से यह हम एक यह अंदर के पाण तो यह हुआ पहला एक सर्कल जितने बड़ा आप करते चाहे जितने बड़ा आप कर आप जितने बड़ा फ्लोवर करना चाहे उतना बड़ा सर्कल आप ड्रॉ कर सकते हो तो इदर में पांच सेपल्स करूंगा वांच नहीं चाहर करूंगा चाहर मैंने इदर रेफरेंस को ड्रॉ कर चुका हूं तो मिड़ पॉइंट नेक्स्ट इसका नेक्स्ट तो कि आप देख सकते हो मैं बहुरा आचुका हूं इधर तक आप देख सकते हो सही तरक्षी से आचुका इधर तोड़ा लंबी हो गया और आप एभी दिख सकते हो कि जहरा हम और एक भी कर सकते हैं कि मिड़ पॉइंट पे शार्प होना चाहिए यह हुआ हमारा फ्लावर और फ्लावर्स में तो बहुत सारे वेराइटीस होता है कहीं भी दिखे होगा कि फ्लावर तोड़ा सा लंबे रहता है पहला बेसिक शेप ओवेल यह हुआ हमारा उवेल उसके बाद एक हाफ सर्कल हाफ ओवेल को ड्रॉ करेंगे आए हुआ हुआ इसके बाद लिग इदर से इधर तक हम जाइन करेंगे करेंगे इए हुआ है एक हुआ है यह यह पीचे का पड़त है तो हम गर रिफरेंस को एरेस करेंगे इसके बाद जो यह वहाँ एक अनेदर जो इस तरह हो सकते है इस तरह होते है फ्लवर्स तो इसको भी हमका लिया कि अने जो इसको बताना चाहते हूं तो इसके बाद में एक विड़ पॉइंट तो इसको यह जैसे इदर हम लोग रहे है तो पहला पाट्स उसके बाद मीडल पॉइंट तो हम कर सकते इदर इसको यूज करके अगर तॉप यूज से बनाना होई तो तो तॉप यूज से ने तोड़ अशा एसे दिखाने चाहिए तो में एसे बाना दूँगा एसे मिडल पॉइंट ओवल बना दूँगा और अंदर भी एक ओवल तो हम इदर ऐसे दिख सकते हैं कि एसे होगा आप लोग इसको भी इदर जाइन कर सकते हैं एक लाइन से दूसरे लाइन इदर तोड़ा सा लेंद आ जाएगा क्योंकि एक रांस से होता है इसलिए यह मारा हमारा क्रॉस एंगल से यह आप दिख सकते हो तो अगर आप पूरा साइड वी उसे दिखना चाहिए तो आप सिर्फ हाफ ओवल रॉक करना चाहिए कि ज़र सेम स्टार्ट करेंगे यह वा पहला हम कितनी से पल एक रॉस होता है हम साइड यू से तब देखते हैं क्रॉस यू से होता है कि पहले हम तोड़ा रेफ्रेंस के लिए सर्कल से बार जाएंगे तो यह जो है पीचे का पर्ट है तो यह हुआ हमारा साइड व्यू से पूरा साइड व्यू से यह तोड़ा सो क्रॉस यू से यह तो टॉप यू से और इसमें बहुत सरे वराइडिस होते है जैसे और यह सेंटर पॉइंट है इस फ्लवर का तो फैला हम क्रॉस से स्ट्रोक नालेंगे तो इदर स्ट्रेट लाइन इसको आम क्रॉस व्यू से दिक रहा है यह तो यह तोड़ा से इदर चोटा कर चूका है अब इसे कर सकते हैं और और आप चोटा फ्लावर बनाने चाहिए तो आप कुछ भी डिरेक्शन से कर सकते हैं आप रैक्टिस करो साइड यू से फ्रेंट व्यू से अब प्रैक्टिस करना ही चाहिए कि आप पूरा का पूरा परफेक्ट हो जाएगा आने वाले एपिसोड आप एक बार लाइन करके करो दो बार लाइन करके करो उसके बाद आप लाइन मत यूज करो आप डिरेक्शन से ड्रा करते जो कि आपका जो लेंद का सेंसे इंप्रू हो जाएगा कि आप देख सकतो है तोड़ा से चोटा हो गया तो मिसको यह से करेंगे कि आप मिश्टे को आतो उसको करेंट करके जाए कि आपका फ्लवर बहुती परफेक्ट आजाएगा और में इधर जितने भी फ्लवर्स यह उस अभी बेसिक शेप से बनाता फ्लवर्स और बहुती ई हो सकते हैं तो इस वीडियो आप कैसे रगा आप जर्वर कमेंट करके बताएए और किसी भी डाउट है तो मुझे इंस्सेग्राम पर मेसेज करें ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके तो मिलते हैं देनाइन के साथ तब तक कुछ रहें सेफ रहें धन्यवाद गैस बाबाए हुआ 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 है